नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एम डब्ल्यू क्लासेस में। ये लास्ट टाइम रिवीजन सीरीज है, 50 टॉप क्वेश्चन पर कराऊंगा मैं लास्ट टाइम में, क्योंकि डीएफसी का एग्जाम दो दिन बाद है, तो ये 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। तीन लेक्चर आएंगे इसके, जिसमें 15 क्वेश्चन एक लेक्चर में पढ़ाऊंगा मैं, तो 50 क्वेश्चन पढ़ाऊंगा इंपॉर्टेंट। पहला क्वेश्चन है, how many railway zone are there in Indian railway. Bharat railway में कितने रेलवे जोन है? तो इसका करेक्ट आंसर 18 रेलवे जोन है। 19 ऑप्शन होता है तो 19 लगाते। जो लेटेस्ट रेलवे जोन था उसका नाम है साउथ कोस्ट रेलवे जोन, जो कि 2019 में बना था। रेलवे जोन देखते हैं हम। नॉर्थर्न रेलवे जोन जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। साउथर्न रेलवे जोन जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? Chennai central. West railway zone का हेडक्वार्टर है Bombay Churchgate. East railway zone का हेडक्वार्टर है फेयरली प्लेस कोलकाता। जो हमारा सेंट्रल रेलवे जोन है उसका हेडक्वार्टर है बॉम्बे सीएसएमटी। अब हम नॉर्थ सेंट्रल रेलवे जोन देखते हैं जिसका हेडक्वार्टर प्रयागराज में है, जिसको हम पहले इलाहाबाद बोलते थे। प्रयागराज आएगा ऑप्शन में। साउथ सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर है सिकंदराबाद। वेस्ट सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर है जबलपुर। ईस्ट सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर है हाजीपुर। जो नॉर्थ ईस्ट रेलवे हमारा उसका हेडक्वार्टर है Gorakhpur. South east central railway का हेडक्वार्टर है बिलासपुर। जो साउथ ईस्ट रेलवे है उसका हेडक्वार्टर है Garden Reach Kolkata. South west railway zone का हेडक्वार्टर है हुबली, हुबली है कर्नाटका में। जो हमारा north west head north west railway का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जयपुर में। नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे जिसका हेडक्वार्टर मालेगांव गुवाहाटी में है, गुवाहाटी आसाम में है। और ये आता है कोंकण रेलवे, कोंकण रेलवे का हेडक्वार्टर है नावी मुंबई। फिर दो रेलवे जोन आते हैं हमारे, एक हमारा ईस्ट कोस्ट रेलवे जोन जिस, जिसका हेडक्वार्टर है भुवनेश्वर उड़ीसा में, और लास्ट है जो है south coast railway zone, latest railway zone है जिसका हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम है। ये 2019 में रेलवे जोन बना था। ये फाउंडेशन डेट है रेलवे जोन की, पीडीएफ में अवेलेबल है, तो आप याद कर लेना इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where was the first metro railway start in India. Bharat की पहली मेट्रो रेल कहाँ से शुरू की थी? तो आपको पता है कोलकाता मेट्रो इंडिया की फर्स्ट मेट्रो रेल है। जो कोलकाता मेट्रो है वो 1984 में उसका उद्घाटन किया था। किसने किया था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट है, who was the first women rail minister in India. Bharat की पहली महिला रेल मंत्री कौन थी? उसका करेक्ट आंसर है ममता बनर्जी जी, जो कि प्रेजेंट में वेस्ट बंगाल की सीएम है। जो ममता बनर्जी थी 2000 में रेलवे मिनिस्टर बनी थी, सन 2000 में रेलवे मिनिस्टर बनी थी। और इनने जो बजट दिया था, पहला बजट दिया था इनने 2002 में, रेलवे बजट दिया था 2002 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has the longest railway network. सबसे लंबा रेलवे नेटवर्क किस देश का है? बहुत बार बात कर चुके हैं, यूएसए का, यूनाइटेड स्टेट का लॉन्गेस्ट रेलवे नेटवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the unreserved ticketing through mobile application UTS application was started by Indian Railway in which of the following year? भारतीय रेलवे द्वारा मोबाइल एप्लीकेशन यूटीएस ऐप के माध्यम से अनारक्षित टिकट की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है 2014 में स्टार्ट करा था यूटीएस ऐप से टिकट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which railway station have longest platform in India? Bharat में किस रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म सबसे लंबा है? इसका करेक्ट आंसर क्या है? श्री सिद्धारूढ़ स्वामी स्टेशन, ये है कर्नाटका में। सेकंड पूछेगा गोरखपुर रेलवे स्टेशन यूपी में है, ये सेकंड लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म है इंडिया का। फर्स्ट पूछेगा सिद्धारूढ़ रेलवे स्टेशन, इसको जिसको हम हुबली जंक्शन भी बोलते हैं, हुबली स्टेशन भी बोलते हैं, इसकी लंबाई भी पूछ सकता है। इसकी लंबाई पूछेगा तो कितनी है? तो 1505 मीटर इसकी लंबाई है। एक और क्वेश्चन याद रखिए, कौन से रेलवे जोन के अंदर आता है? तो साउथ वेस्ट रेलवे जोन है ना, उसके अंदर आता है और हुबली डिवीजन में आता है। डिवीजन भी याद रखिए, हुबली डिवीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the metro man of India? Bharat का मेट्रो मैन कौन है? हम किसको मेट्रो मैन के नाम से जानते हैं? तो मेट्रो मैन का टाइटल किसको मिला है? इसका करेक्ट आंसर है कि श्रीधरन को हम मेट्रो मैन ऑफ इंडिया बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, railway budget was merge with general budget of India in which year? किस वर्ष रेलवे बजट को भारत के आम बजट से मिला दिया था? देखिए 1921 में एक कमेटी आई थी, एकवत कमेटी। एकवत कमेटी जिसमें कितने मेंबर थे? 10 मेंबर थे। 10 मेंबर थे इसमें, और 10 मेंबरों में 3 मेंबर जो थे वो इंडियन थे। तो इंडियन मेंबर का नाम याद रखिए आप। पहले इंडियन मेंबर थे, उनका नाम था वी एस श्रीनिवास, वी एस श्रीनिवास शास्त्री। पहले इंडियन का नाम था वी एस श्रीनिवास शास्त्री, दूसरे का नाम था पुरुषोत्तम दास ठाकुर, तीसरा था राजेंद्र नाथ मुखर्जी। राजेंद्र नाथ मुखर्जी तीसरे आदमी थे। इन तीनों का नाम मत भूलना। जो एकवत कमेटी आई थी उसमें 10 मेंबर थे, उसमें से 3 इंडियन मेंबर थे, 3 लोग इंडियन थे, वी एस श्रीनिवास श्रीवास्तव, पुरुषोत्तम दास ठाकुर, राजेंद्र नाथ मुखर्जी। जो ये एकवत कमेटी आई थी ना, उन्होंने 3 चीज बोली थी। पहली चीज बोली थी उनने कि हमें जो रेलवे बोर्ड है ना, रेलवे बोर्ड का रीऑर्गेनाइज करना है, रीऑर्गेनाइजेशन करना है, पुनर्गठन करना है। दूसरी बात बोली थी रेलवे का नेशनलाइजेशन करना है। और जो तीसरी बात बोली थी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी बात बोली थी उनने, जो रेलवे है ना, रेलवे को सेपरेट कर दो, रेलवे बजट को सेपरेट कर दो, रेलवे बजट को सेपरेट कर दो जनरल बजट से। तीसरी बात ये बोली थी। फिर 1924 में जो रेलवे बजट था उसको सेपरेट कर दिया था जनरल बजट से। जनरल बजट अलग हो गया था और रेलवे बजट अलग हो गया था 1924 में, ठीक है, याद रखना। क्वेश्चन ये आता है 1947 में जो इंडिपेंडेंट इंडिया का, इंडिपेंडेंट इंडिया का रेलवे बजट किसने दिया था? तो आप ऑप्शन लगाएंगे जॉन मैथाई। जॉन मैथाई ने इंडिपेंडेंट इंडिया का रेलवे बजट दिया था। और जो जॉन मैथाई थे वो फर्स्ट इंडियन रेलवे मिनिस्टर थे, फर्स्ट इंडियन रेलवे मिनिस्टर थे जॉन मैथाई, ये भी याद रखिए आप। और इन्होंने फर्स्ट रेलवे बजट दिया था, ठीक है, फर्स्ट रेलवे बजट दिया था जॉन मैथाई ने। फर्स्ट जनरल बजट किसने दिया था पता है आपको? तो उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर थे हमारे, कौन? आर के शनमुखम चेट्टी। आर के शनमुखम चेट्टी थे उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने फर्स्ट जनरल बजट दिया था। और रेलवे बजट दिया था फर्स्ट इंडिपेंडेंट इंडिया की बात हो रही है, जॉन मैथाई ने दिया था, जो कि फर्स्ट रेलवे मिनिस्टर थे। अब क्या होता है, 2016 की बात करता हूं मैं, 25 फरवरी 2016 को रेलवे बजट दिया था हमारे। रेलवे बजट किसने दिया था? 25 फरवरी 2016 को रेलवे बजट दिया था सुरेश प्रभु ने। जो सुरेश प्रभु थे ना, उस टाइम रेलवे मिनिस्टर थे, उन्होंने रेलवे बजट दिया था 2016 में। फिर आती 21 सितंबर 2016, 21 सितंबर 2016 में एक कमेटी थी जिसको हम विवेक देबरॉय कमेटी बोलते हैं। विवेक देबरॉय कमेटी, जो कि नीति आयोग की कमेटी थी, इसने बोला कि हमें जो रेलवे बजट है ना, रेलवे बजट और जनरल बजट दोनों सेपरेट थे। तो विवेक देबरॉय कमेटी ने क्या बोला कि हमें रेलवे बजट और जनरल बजट दोनों को मर्ज कर देना चाहिए, ठीक है। तो 21 सितंबर 2016 में विवेक देबरॉय कमेटी आई थी, नीति आयोग की कमेटी थी, उसने बोला था 2016 में रेलवे बजट और जनरल बजट दोनों अलग थे। 21 सितंबर को बोला था उसने कि दोनों बजट को मर्ज कर देना चाहिए, क्योंकि उस टाइम जो रेलवे थी ना वो बहुत घाटे में थी। तो 2017 में दोनों बजट को मर्ज कर दिया था। तो अब रेलवे बजट और जनरल बजट, जो हमारा जनरल बजट था, वो दोनों मर्ज हो गए थे। तो क्वेश्चन ये आता है कि जो 2017 में मर्ज बजट आया था ना, दोनों बजट मर्ज हो गए थे, रेलवे बजट और जनरल बजट, तो वो किसने दिया था? तो उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर थे हमारे अरुण जेटली जी ने। अरुण जेटली जी ने जो रेलवे बजट और जनरल बजट जब मर्ज हो गए थे ना, तो अरुण जेटली जी ने 2017 में मर्ज बजट दिया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 2016 में दोनों अलग थे, उस टाइम सुरेश प्रभु ने कौन सा बजट दिया था? रेलवे बजट, ये भी बता दिया मैंने आपको। 2014 में रेल मिनिस्टर पूछ सकता है तो कौन थे उस टाइम रेलवे मिनिस्टर 2014 में? तो सदानंद गौड़ा उस टाइम रेलवे मिनिस्टर थे। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो मैंने आपको बताए। एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन बजट से, जितने भी बजट के क्वेश्चन है मैंने कवर करा दिए हैं। तो इसका आंसर क्या है? जो रेलवे बजट था, मर्ज रेलवे बजट, उसका आंसर है 2016 में रेलवे बजट को मर्ज कर दिया था। और 2017 में जो फाइनेंस मिनिस्टर थे हमारे अरुण जेटली जी ने फर्स्ट मर्ज बजट दिया था, तो याद रखना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the first private train in of India? Bharat की पहली प्राइवेट ट्रेन कौन सी थी? तो तेजस एक्सप्रेस इसका करेक्ट आंसर है। जो तेजस एक्सप्रेस थी 4 अक्टूबर 2019 में इसको चलाया था किसने? आईआरसीटीसी ने चलाया था, जो कि लखनऊ से चली थी न्यू दिल्ली या दिल्ली से लखनऊ चली थी। सेकंड तेजस एक्सप्रेस चली थी अहमदाबाद, अहमदाबाद टू बॉम्बे। ये सेकंड प्राइवेट ट्रेन थी इंडिया की, सेकंड तेजस एक्सप्रेस अहमदाबाद से बॉम्बे चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the first train started in the world? विश्व की पहली ट्रेन कब शुरू की, की गई थी? तो 21 फरवरी 1804 में पहली ट्रेन चली थी वर्ल्ड की। 21 फरवरी 1804 वर्ल्ड की फर्स्ट ट्रेन चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the first train started in India? Bharat की पहली ट्रेन कब चली थी? ये तो सबको याद है। इसका करेक्ट आंसर है 1853, 16 अप्रैल 1853 में पहली ट्रेन चली थी। कितने किलोमीटर थी डिस्टेंस? 34 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करी थी। कहां से कहां तक चली थी? तो बोरी बंदर, बोरी बंदर स्टेशन है बॉम्बे में, बॉम्बे बोरी बंदर से चली थी थाने। ये ट्रेन बोरी बंदर से थाने चली थी। इसमें तीन इंजन लगे थे, तीन इंजन लगे थे। उन इंजन का नाम बताएंगे आप? पहला है साहेब, दूसरा सुल्तान और तीसरा जो इंजन था वो सिंध। तो साहेब, सुल्तान, सिंध, तीन इंजन के नाम बिल्कुल मत भूलना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 400 पैसेंजर ने यात्रा करी थी और 21 गन की सलामी मिली थी। 21 बार बंदूक चली थी, 21 गन की सलामी मिली थी इस ट्रेन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest integral coach factory in India is located at? Bharat की सबसे बड़ी इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है चेन्नई में। चेन्नई में, जिसका नाम है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, वो चेन्नई में है और ये रेल कोच बनाती है। ये कब बनी थी? ये बनी थी 1955 में। पेरम्बूर चेन्नई तमिलनाडु में है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, 1955 में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the oldest railway zone in India? Bharat का सबसे पुराना रेलवे जोन कौन सा है? तो साउथर्न रेलवे सबसे पुराना रेलवे जोन है इंडिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the first underground railway Metro railway start in India. Bharat में पहली भूमिगत रेलवे मेट्रो रेलवे कब शुरू की गई थी? तो 1984 में Kolkata metro first underground metro थी इंडिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है the longest rail journey in the world is between. विश्व की सबसे लंबी रेल यात्रा किसके बीच में है? तो इसका करेक्ट आंसर है मॉस्को से लेकर व्लादिवोस्तोक, ये दोनों रशिया में पड़ते हैं। मॉस्को तो रशिया की कैपिटल है और व्लादिवोस्तोक सिटी है। इसकी लेंथ पूछेगा तो दस हजार दो सौ चौदह किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है when was the central railway establish. Central railway की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन में तीन रेलवे जोन बने थे। मेरे रेलवे जोन वाला लेक्चर है, नहीं देखा तो जरूर देख लीजिएगा क्योंकि उससे क्वेश्चन बहुत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the fastest train in India 2020। 2020 में भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी थी? तो Vande Bharat express fastest train थी इंडिया की। जो वंदे भारत एक्सप्रेस है उसको हम ट्रेन 18 भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the slowest train in India. Bharat की सबसे धीमी ट्रेन कौन सी है? तो नीलगिरी माउंटेन रेंज इंडिया की सबसे धीमी ट्रेन है। ये ट्रेन इतनी धीमी है कि एवरेज स्पीड इसकी दस, दस किलोमीटर पर आवर, इसलिए इंडिया की सबसे स्लोवेस्ट ट्रेन है। इस लेक्चर में काफी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है हमने डिस्कस करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें एम डब्ल्यू क्लासेस को। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लीजिए हमारा, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए और जिसकी भी पीडीएफ चाहिए सब पीडीएफ आपको TELEGRAM CHANNEL में मिलेंगी। ये लास्ट टाइम रिवीजन सीरीज है तो जरूर देख के जाना इस लेक्चर को। Thanks for watching M W classes.